हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Home Entertainment पे। आज हम अपने वीडियो में आपको बताएँगे Pudina का शरबत बनाने के बारे में। Pudina का शरबत बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक कटोरी पुदीने की लीफ और Lemon. सबसे पहले हम इसके फ़ायदे आपको बता देते हैं। ये हमारी पाचन शक्ति को बहुत अच्छा करता है और गर्मियों में ये हमें ठंडक का एहसास दिलाता है जब हम पीते हैं, और ये हमारे वेट लूज़ करने में भी हमारी सहायता करता है। चलिए अब आपको बताते हैं कि इसको बनाना कैसे है। सबसे पहले हम लेंगे एक मिक्सी का जार और उसमें पुदीने की पत्ती को डाल देंगे। देखिए हमने जार में पुदीने की पत्तियाँ डाल दी हैं। अब हमें डालने शक्कर। हमने चार बड़े चम्मच शक्कर इसमें डाला है। आप शक्कर स्वादानुसार डालिएगा। स्वादानुसार से मेरा मतलब जैसा आपको पसंद हो, कम मीठा ज़्यादा। अब इसमें हम डालेंगे Kala-namak, छोटे चम्मच से आधा चम्मच। इसके बाद में हम इसमें डालेंगे Jeera-Powder. इसको भून के हमने पीसा हुआ है, आप भी भून के तभी पीसिएगा, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसमें हम डालेंगे Kali-mirch पाउडर। इसको भी हमने भून के ही तैयार किया है, पहले भूना था उसके बाद में पीस लिया था। छोटे चम्मच से एक चम्मच हमें Kali-mirch पाउडर भी डालना है। इसके बाद में हम डालेंगे इसमें एक ग्लास पानी। हमने पानी एकदम चिल लिया है। अगर आपके पास चिल वाटर नहीं है तो आप आइस क्यूब का यूज़ कर सकते हैं। दोनों चीज़ें अच्छी होती हैं, जो आपको पसंद हो यूज़ करिएगा। इसके बाद में हम इसमें डालेंगे Lemon. Lemon को इस तरह से हम इसमें निचोड़ देंगे। हमने दो Lemon यूज़ किया है इसमें, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। इस तरह से हम दोनों Lemon को निचोड़ लेंगे और जो बीज अगर चले जाते हैं तो बीज को आप चम्मच की सहायता से निकाल लीजिएगा। अब इसको हम पीस लेंगे। चलिए पीसने के बाद आपको दिखाते हैं। देखिए कितने अच्छे से पिसा है, देखिए। चलिए अब छन्नी की सहायता से इसको छान लेते हैं ग्लास में। इस तरह से हम शरबत को छान लेंगे। देखिए हमने ग्लास में पूरा शरबत छान लिया है। ये बहुत ही डिलीशियस है और फ़ायदेमंद भी है, इसलिए आप इसे बना के ज़रूर पीजिएगा। इसकी गार्निशिंग के लिए हमने पुदीने के पत्ता और Lemon का यूज़ किया है। इसे पीने से पहले जब भी आप अपने मेहमानों को दें या खुद पिएं, नींबू को इस तरह से कट कर लीजिएगा और उसमें डाल दीजिएगा। इसके बाद में पीजिएगा, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। ये हम गारंटी के साथ आपको कहते हैं और आपका वेट भी लूज़ होगा। और गर्मियों में ये आपको ठंडा ठंडा कूल कूल रखेगा। तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा। अगर आप चिल वाटर का यूज़ नहीं करना चाहते तो आइस क्यूब का यूज़ करिएगा। टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा। Thank you very much for watching my video. Bye bye.